indian idol पर आज के एपिसोड में बहुत मस्ती और धमाल होने वाला है, क्योंकि आज indian Idol में एक स्पेशल एपिसोड रखा गया है जो कि इंडस्ट्री के जाने माने सिंगर kumar sanu के इंडस्ट्री में 30 साल पूरे होने पर उन्हें ट्रिब्यूट देने के लिए रखा जा रहा है। शो के सभी कंटेस्टेंट अपनी तैयारी पूरी कर चुके हैं। सभी अपने अपने गाने डिसाइड कर चुके हैं कि वो kumar sanu के सामने कौन से गाने गाकर उन्हें इम्प्रेस करेंगे। जहां एक और सभी कंटेस्टेंट kumar sanu को इम्प्रेस करने में लगे हुए हैं, वहीं एक और एक ऐसे कंटेस्टेंट भी है जो kumar sanu को तो इम्प्रेस करना ही चाहते हैं, लेकिन हर एपिसोड में वो एक कोशिश करते हैं अपनी दीवानगी Alia Bhatt को इम्प्रेस करने की। हम बात कर रहे हैं शो के कंटेस्टेंट रॉक स्टार rishabh की, जो हमेशा ही Alia Bhatt को इम्प्रेस करने के लिए अलग-अलग चीजें करते रहते हैं। इस बार जब rishabh मंच पर गाना गाने के लिए पहुंचेंगे तब नेहा उनसे आलिया के बारे में कुछ बात कहेंगी। फिर rishabh ये बताएंगे कि इस बार उन्होंने ऐसा कुछ किया है कि आलिया को उनसे मिलने आना ही पड़ेगा। सब ये पूछते हैं कि तुमने ऐसा क्या किया है कि आलिया तुमसे मिलने आ ही जाएंगी और तुमसे मिलने पर मजबूर ही हो जाएंगी। तब rishabh बताते हैं कि उन्होंने आलिया के नाम का टैटू बनवा दिया है और वो भी परमानेंट। इसके बाद सेट पर rishabh का एक वीडियो भी दिखाया गया जिसमें वो आलिया के नाम का टैटू अपने राइट कंधे के नीचे बनवाते हुए दिख रहे हैं। rishabh की इस दीवानगी को देखकर kumar sanu rishabh से कहते हैं कि मुझे पता है कि तुम आलिया के कितने बड़े फैन हो, मैंने आलिया को सेट पर बुलाया है। ये सुनकर rishabh सकते में आ जाते हैं और पूछते हैं कि क्या आपने सच में आलिया को सेट पर बुलाया है? kumar sanu कहते हैं कि हाँ, मैंने सच में आलिया को बुलाया है, पता नहीं वो कब बैक स्टेज पहुंचेगी। शो के होस्ट आदित्य नारायण rishabh को स्टेज के साइड में ले जाकर कहते हैं कि rishabh अपना दिल थाम लो। इसके बाद आदित्य नारायण kumar sanu से कहते हैं कि आप सच कह रहे हैं, आलिया सच में आ रही है, rishabh को तो हार्ट अटैक ही आ जाएगा। इसके बाद शो के होस्ट आदित्य नारायण आलिया के स्टेज पर पहुंचने को लेकर क्रू मेंबर्स से जानकारी लेते हैं। तभी एक आवाज आती है कि वो बैक स्टेज पर है। ये सुनकर तो जैसे rishabh बौखला ही जाते हैं। वो पूरे स्टेज पर दौड़ लगाने लगते हैं। वो सातवें आसमान पर पहुंच चुके होते हैं और आलिया से मिलने के लिए काफी एक्साइटेड नजर आते हैं।
कि आखिरकार आलिया उनसे मिलने पहुंच ही गई। इसके बाद आदित्य नारायण आलिया की सेट पर एंट्री होने की घोषणा करते हैं और Rishabh अपने दिल पर हाथ रखकर आलिया को देखने का इंतजार करते हुए दिख रहे हैं। सोनी टीवी ने एक वीडियो जारी किया है जिसमें आलिया की एंट्री दिखाई जा रही है, लेकिन आलिया अभी साफ तौर पर इस वीडियो में दिखाई नहीं दी है। बस बताया जा रहा है कि Rishabh से मिलने के लिए आलिया indian Idol के सेट पर पहुंच गई हैं। सभी दर्शक भी एक दूसरे को देख रहे हैं, जजेस भी एक दूसरे को देख रहे हैं। अब ये तो आज रात को एपिसोड में ही पता चल पाएगा कि क्या अपने दीवाने Rishabh से मिलने के लिए Alia Bhatt सच में indian Idol के सेट पर पहुंच गई है या नहीं। अगर आलिया सच में सेट पर पहुंच गई होंगी तो Rishabh का एक्साइटमेंट देखने लायक होगा।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.